दिवाली के लिए दिल्ली सरकार की खास तैयारी करनाट प्लेस में होगा भब लेजर शोग जियां आपको बता दी कि दिवाली पर दिल्ली में लोग पठाके ना चलाए और तहवार पर भरपूर आनंद भी उठाएं इसलिए दिल्ली सरकार 26 से लेकर 29 ओक्टूबर यानि की छोटी दिवाली से लेकर भईया दूज जैसे एम तहवारों पर दिल्ली के करनाट प्लेस में एक भब लेजर शोग का आयोजन करने जा रही है दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन के जरिवाल ने जानकारी देते में कहा कि प्रदूशन कम करने के लिए कम्मिनिटी दिवाली मनाई जाएगी साथ ही से देखनी के लिए किसी पास या फ्री एंट्री फीस की जरुरत नहीं होगी क्योंकि ये पूरी तरह से मुख्त होगा 26 ओक्टूबर को दिल्ली के उपराजपाल अनिल बैजल लेजर शोगा उट घाटन करेंगे कम्मिनिटी दिवाली में लेजर शोग के अलावा लोगों के लिए शौपिंग, फूड फेस्टिवल इत्यादी आकरशड भी होंगे गौर्ट अलबे की दिल्ली में सर्दी आने पर वाई प्रदूशड तेजी से खराब हो जाता है दिवाली के बाद हवा की गुडवत्ता गंभीर की शेणी में पहुच जाती है जिसके मद्द नज़त सरकार दोरा ये तरकीबे अपनाई जा रही है मीडिया को संबोधित करते वे मुख्य मंत्री और उप मुख्य मंत्री मनीश सिसोदिया ने लोगों को कम्यूनिटी दिवाली में आने के लिए आमंत्रित किया अब पटाखों के इस्तिमाल को पूरी तरह से परखास्त करने की अपिल भी की आज मैं दिल्ली के सभी लोगों को दिवाली की शुब कामनाई देता हूँ और दिवाली के मौके पे कनौट प्लेस में भव्य तरीके से दिल्ली सरकार दिवाली मनाने का इंतजाम कर रही है उसके लिए दिल्ली के सभी लोगों को दिवाली के मौके पे कनौट प्लेस में इन्वाइट करता हूँ के सब लोग आईए वहाँ पे और प्रदूशन रहित मिलके हम लोग दिवाली मनाएंगे दिली सरकार ने इसके लिए 26 तारिक से 29 तारिक तक इंतजाम किया है दिवाली मनाने का तो 26 तारिक छोटी दिवाली है 27 को बड़ी दिवाली और 28, 29 को भाई दूज है तो 26, 27, 28, 29 चार दिन तक शाम को 6 बजे से रात को 10 बजे तक खूब शांदार लेजर शो का इंतजाम किया जा रहा है मेरे पास पिछले कुछ दिनों में फोन आया है कई लोगों के के जी पास कहां से मिलेगा हमारे लिए दो पास रख लेना हमारे लिए कोई पास नहीं है कोई पास की ज़रुत नहीं है सभी दिल्ली वाले अमंत्रित हैं लेजर शो जो है वो एक तो पूरे सीपी को लेजर के जरीए और तरह तरह से लाइटिंग के जरीए बहुत शांदार तरीके से सजाया जाएगा आप सजावट देखने के लिए आईए प्लस लगबग एक गंटे के साइकल है लेजर शो की ज पीच में कभी भी आईए आप एंटर कर जाएए देखते जाए और घंटा दो घंटा बैटके जब तक आपको देखना है और उसके बाद आप वहां से निकल जाएए और वहीं पे अंदर और बी किसम किसम के आर्ट और कल्चरल प्रोग्रेम्स का अरेंजमेंट है वहां पे फूड कोट का और बाजार का अरेंजमेंट है सो हमारा ये करने का मकसद ही केवल ये है कि एक तरह से पूरी दिल्ली हमारे एक परिवार की तरह है और सारी दिल्ली के लोग वहां पे आके दिवाली मनाएं और पटाके जलाने की जरूरत महसूस ना करें एक नए तरीके से हम और सब लोग मिलके दिवाली मनाएं अगले दिवाली के अगले दिन की जो हैड़ाइंस है या उससे अगले दो-तीन दिन की डिसकेशन से वह यह होते हैं कि इस बार इतने पटाके चले इतने का सेल उआ और इतना पॉलिशन लेवल बढ़ा इतना सांड लेवल इतना धुमा दिल्ली के लोगों से अपील यही है कि पहली बार सरकार कम्यूटी दिवाली बनाने का एजन कर रहे हैं और अल्टिमेटली पटाके चलाके जो जो जॉइफील होता है पटाके चलाके जो अच्छा फिलिंग निकल के आती है वही फिलिंग आपको पूरे कम्यूटी के साथ जाएगा आपको और उससे जादा बेहतर दिल्ली और शन्परी दिल्ली आपके लिए बनेगी ले में अब जो कि अ कि कि झाल को